Hi guys, welcome back to my channel. इस वीडियो में हम सीखेंगे how to design practical integrator using opamp. So हमने इसकी थियोरी पहले ही integrator के वीडियो में देखी हुई है। अब ये हम डिज़ाइन का सम सॉल्व करने वाले हैं। Design questions are important from exam point of view. Exam में डिज़ाइन के क्वेश्चंस आते ही हैं। Integrator, डिफरेंशिएटर, फिर मल्टीवाइब्रेटर्स, इस पे डिज़ाइन के क्वेश्चंस बहुत सारे आते हैं। तो for those who don't know what is design, किसी सर्किट को डिज़ाइन करना है मतलब क्या करना है। First of all this is very simple. इसमें आपको एफ ए और एफ बी की वैल्यू दी होगी। ये दो फ्रीक्वेंसीज हैं जो हमने integrator के वीडियो में पढ़े हुए हैं। अगर आपको एफ ए और एफ बी क्या है ये पता नहीं है तो मैं फिर से एक बार शॉर्ट में बताऊंगी। बट डिज़ाइन करना मतलब क्या होता है, आपको एफ ए एफ बी दिया जाएगा हंड्रेड हर्ट्स, वन किलो हर्ट्स ऐसा कुछ, और आपको आर, आर एफ और सी मतलब ये तीन कंपोनेंट्स की वैल्यू कैलकुलेट करनी है। ओके, इतना ही है, बहुत सिंपल है। सम देखने के बाद आपको और क्लियर हो जाएगा। अभी ये जो रजिस्टर है आर आर एफ, किसी बुक्स में आपको ये आर वन भी दिख सकता है, ये सी के जगह आपको सी वन भी दिख सकता है। So naming conventions can be different in other books और वीडियोज। सो अगर आपने मेरा पिछला integrator का वीडियो फॉलो किया हुआ है, I have followed those same naming conventions. Okay, ये फीडबैक रजिस्टर है तो इसको मैं आर एफ बोलती हूँ, फिर ये आर और सी मैं वैसे के वैसे ही बोलती हूँ। ओके, सो जैसे मैंने बोला कि आपको सिर्फ दो इक्वेशंस पता होने चाहिए, एफ ए और एफ बी का फॉर्मूला क्या है। तो एफ ए क्या है? F A is unity gain frequency, मतलब जब आपकी गेन घटते घटते जीरो डी बी पे मतलब वन पे आ जाती है तो उस फ्रीक्वेंसी को बोलते हैं एफ ए। ये हमने integrator के वीडियो में देखा हुआ है, but just to refresh that, जब आपकी गेन यहाँ पे जीरो डी बी पे है मतलब वन पे है तो उस फ्रीक्वेंसी को बोलते हैं एफ ए फ्रीक्वेंसी। फिर एफ बी फ्रीक्वेंसी क्या होती है? एफ बी मतलब आपकी जो गेन है वो थ्री डी बी से रिड्यूस होने लगती है। ओके, ये मैक्सिमम गेन है वो थ्री डी बी से जब घटती है तो उस पॉइंट को बोलते हैं एफ बी फ्रीक्वेंसी। तो एफ ए का फॉर्मूला क्या है? One upon two pi R C, और एफ बी का फॉर्मूला क्या है? One upon two pi R F C. तो इसमें सिर्फ आर अलग है, एफ बी के फॉर्मूला में फीडबैक वाला आर एफ है। तो अभी क्वेश्चन सॉल्व करते हैं। Design practical integrator to process input wave up to one kilo hertz. तो अभी पहले तो हाउ टू आइडेंटिफाई कि ये जो गिवन फ्रीक्वेंसी है ये एफ ए है या एफ बी है, क्योंकि अगर आपने गलत फॉर्मूला लगाया तो आपका पूरा सम गलत हो जाएगा। ओके, पूरा कैलकुलेशन गलत हो जाएगा। क्वेश्चन में आपको बोला है अप टू वन किलो हर्ट्ज मतलब maximum one kilo hertz, so it will be F A frequency. Okay, क्योंकि आपने ग्राफ में देखा कि एफ ए एफ बी के बाद आती है। So FB is minimum frequency, lower frequency, and FA is higher frequency, maximum frequency. Okay, मैं FB वाला भी एक example लूँगी। पहले हम ये FA वाला example solve करेंगे। So ये वन किलो हर्ट्ज मैंने यहाँ पे लिखा, FA equal to one kilo hertz. FA का फॉर्मूला अभी हमें पता है one upon two pi R C.
तो एफ ए मैंने यहाँ पे सिर्फ सब्सटीट्यूट किया वन किलो हर्ट्ज। अभी यहाँ पे आपको सी की वैल्यू अज्यूम करनी है। So I have assumed zero point one microfarad, substituted it here. Okay, अभी इसमें सिर्फ एक ही अननोन वेरिएबल है, दैट इज आर। तो अभी आपको आर को उस साइड लेके जाना है और ये टेन रेस टू थ्री यहाँ पे नीचे आ जाएगा। अभी आपको सिर्फ ये पूरा कैलकुलेटर में डालना है और आर की वैल्यू निकालनी है। ओके, हमने क्या किया, एफ ए सब्सटीट्यूट किया, सी की वैल्यू अज्यूम की, तो इस पूरे इक्वेशन में एफ ए पता है, सी पता है, आर अननोन है, तो रीअरेंज करो इक्वेशन को और ये कैलकुलेटर में डालो, तो इसकी वैल्यू आ जाएगी one point five nine kilo ohms, which is equivalent to one point six kilo ohms. Okay, तो हमें आर मिला, सी मिला, आर एफ अभी निकालना है। अभी स्टेप टू क्या है, ये इक्वेशन इंपॉर्टेंट है, F A equal to ten F B. Okay, for proper integration आपका जो एफ ए है वो दस गुना होना चाहिए एफ बी से। तो एफ ए पता है, तो एफ बी निकालने के लिए एफ ए को डिवाइड कर दो टेन से, so one kilo hertz upon ten, hundred hertz. तो हमें एफ बी मिल गई हंड्रेड हर्ट्ज। तो अभी ये है एफ बी का फॉर्मूला। तो इसमें हमें एफ बी पता है हंड्रेड हर्ट्ज, सी पता है जो हमने ऊपर अज्यूम किया था वो ही ज़ीरो पॉइंट वन माइक्रोफैरेड। तो हम इसमें जो वो अननोन वेरिएबल है आर एफ वो निकाल सकते हैं। फिर से ये पूरा का पूरा आपको कैलकुलेटर में डालना है और आर एफ की वैल्यू निकालनी है, तो वो आ जाती है fifteen point nine one kilo ohms, which is equivalent to sixteen kilo ohms. Okay, तो अभी आपके पास आर, आर एफ और सी तीनों है। अभी यहाँ पे एक छोटा रजिस्टर है आर कॉम, तो ये कुछ नहीं, ये सिर्फ ऑफसेट कंपनसेट करने के लिए ये रजिस्टर लगाते हैं। तो आर कॉम आप कैसे निकालोगे, आर और आर एफ का पैरेलल लेना है। ओके, तो आर हमारा आया था वन पॉइंट फाइव नाइन के और आर एफ आ गया था फिफ्टीन पॉइंट नाइन के, तो इनका सिर्फ पैरेलल ले लो तो आपको मिल जाएगा one point four four kilo ohms, which is equivalent to one point five kilo ohms. Okay, last step is आपको पूरा सर्किट ड्रॉ करना है और उस सर्किट में आपको वैल्यूज़ लिखनी है। ओके, ये स्टेप भी इंपॉर्टेंट है। सिंपल था सम, हमने क्या किया, एफ ए से पहले आर निकाला, फिर एफ बी से आर एफ निकाला और फिर आर कॉम कैलकुलेट किया। ओके, अभी नेक्स्ट सम लेती हूँ। Design practical integrator to process input waves with lower frequency limit of one fifty nine hertz. मतलब इसमें हमें एफ बी दिया हुआ है, कितना दिया है, वन फिफ्टी नाइन हर्ट्ज। तो हम अभी एफ बी से स्टार्ट करेंगे। एफ बी का फॉर्मूला मैंने यहाँ पे लिखा, फिर से हमें सी अज्यूम करना है, मैंने यहाँ पे हंड्रेड नैनोफैरेड्स अज्यूम किया है। ओके, तो मैंने ये हंड्रेड नैनोफैरेड्स यहाँ पे लिख दिए, ये एफ बी था वो यहाँ पे वन फिफ्टी नाइन हर्ट्ज लिख दिया और इसका जो आर था वो उस साइड भेज दिया और पूरा का पूरा सिर्फ कैलकुलेटर में डालो और आर एफ निकालो। ओके, तो वो आ जाता है टेन किलो ओम्स।
अभी स्टेप टू क्या है, ये वाला इक्वेशन यूज़ करना है। एफ बी पता है तो एफ ए क्या होगा, ten into F B one five nine zero hertz, okay, multiplied by ten. अभी एफ ए का फॉर्मूला यूज़ करना है, सी की वैल्यू पता है, एफ ए की वैल्यू पता है, आर निकालना है। यहाँ पे कैलकुलेटर में डालने के बाद आ जाएगा वन किलो ओम्स। फिर लास्ट छोटी सी स्टेप होती है, आर कॉम निकालना होता है, पैरेलल कर दो आर और आर एफ का, वन और टेन के पैरेलल में आ जाते हैं नाइन जीरो नाइन ओम्स बन के, ओके। फिर सर्किट ड्रॉ करो और उसमें ये सारी वैल्यूज़ लिख दो, okay. So designing is very simple, आपको सिर्फ दो इक्वेशंस पता होने चाहिए, एफ ए और एफ बी के। अगर आपको ये कंसेप्चुअली सीखना है तो मेरा integrator वाला वीडियो देखो, उसमें मैंने सारा एक्सप्लेन किया हुआ है। So that's all for this video. I hope आपको दोनों एग्जाम्पल्स समझे हैं। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है तो इस वीडियो को लाइक करो, मेरी पूरी प्लेलिस्ट अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करो और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करो। Thank you.